ये देखिए गाइस, एक नई Recipe लेकर के आए हैं हम आज आप लोगों के लिए। बहुत टेस्टी, बहुत ही यम्मी। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम लेके आए मूंग दाल की सैंडविच, जो कि बच्चे एकदम मांग मांग के छीन छीन कर खाएंगे। इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी। उसके साथ ये हरी चटनी, आप जो इच्छा हो वो चटनी के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो देखिए ये हमने ब्रेड की स्लाइस ले ली, मीडियम साइज़ की स्लाइस ली है, और ये लिया है हमने एक कटोरी या एक बाउल चन उसकी मूंग की दाल। तो ये देखिए भिगो के रख दिया था ओवरनाइट के लिए, तो सॉफ्ट हो गई है अच्छे से। तो इसको क्या करेंगे हम अपना मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अदरक, लहसुन, चार से पाँच कली लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दिया है। और इसमें डाल देंगे मिर्च। देखिए ज़्यादा मसाले इसमें यूज़ नहीं करेंगे। और देखिए थोड़ा सा पानी डाल दिया है, लगभग हाफ ग्लास के करीब। तो ये देख सकते हैं इसको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। हमको इस तरह का पेस्ट बनाना है जैसे कि पकौड़ों का पेस्ट होता है। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम बना लिया है। अब इसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, यानी स्वाद अनुसार नमक, और ऐड करेंगे अब चाट मसाला। देख सकते हैं चाट मसाला डालेंगे ना तो इस वजह से हम संभालते हुए डालेंगे। अब डाल दिया है लाल मिर्ची पाउडर। देखिए ये हमारा घर का पिसा हुआ मिर्च है, इसलिए थोड़ा सा डाला है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो ये देखिए आपने डाल दिया थोड़ा सा काला नमक, इसको मिक्स करेंगे, और थोड़ा सा बेकिंग सोडा, इसको मिक्स कर लेंगे हम थोड़ा सा अच्छे से जेंटली। देखिए आप अगर बेकिंग सोडा नहीं भी डालना चाहते तब भी बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा फ्लफ़ी नहीं बनेगा। और इसमें कलर के लिए हल्दी डाल दिया। और अपना देखिए आयरन का ही तवा ले लिया है, वो ज़रूरी नहीं है आपके पास नॉन स्टिक पैन हो या ऐसे ही आयरन का तवा ले लीजिए, अच्छे से ग्रीस कर दीजिए। ग्रीस करके फिर गर्म करिए तवे को और उसके बाद में डालिए। देखिए एक से दो सैंडविच आप सेकेंगे, उसके बाद में आपका ग्रीस हो जाएगा जब, तब अपने आप ही छूटने लगेगा, आपको छुटाने की दिक्कत नहीं पड़ करनी पड़ेगी। तो देखिए ये पहला आपने सैंडविच डाल दिया है, तो इसको अब देखिए छुटा दिया हमने। देखिए कि बिल्कुल छुटने में टाइम नहीं लगा लगा रहा है, बस थोड़ा सा ऑयल पहले सैंडविच में ज़्यादा लगेगा, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए ये इस तरह से हमने पहला सेक लिया है और ये देखिए दोनों तरफ सिक गया है। इसको साइड में करते जाएंगे। देखिए गाइस हरी धनिया हमने डाली हुई है, मगर थोड़ा सा ध्यान से निकल गया वीडियो दिखाने में, वीडियो के लिए। तो ये देखिए इस तरह से हम डिप करते हुए दूसरा भी सैंडविच रख देंगे। और जैसे टिक्कियों, जैसे हम आलू की टिक्की सेकते हैं ना, उसी तरह से साइड में रखते जाएंगे, जिससे कि ये क्रिस्पी होती जाए। क्रिस्पी होती जाएंगे ना तो ये बच्चे इनको बिल्कुल मांग मांग कर खाएंगे, क्योंकि बच्चों को क्रिस्पीनेस वाली चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं इस वजह से। तो ये देख सकते हैं, तो आप खुद ही सोच सकते हैं कम मेहनत में हेल्दी खाना अगर बच्चों को मिल जाए तो कितना अच्छी बात है। तो इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी। देखिए मूंग दाल तो वैसे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, और इस तरह से आप खिलाएंगे ना तो बच्चों के बच्चे ना मूंग दाल खाएंगे भी और उनके शरीर में प्रोटीन भी जाएगी। वैसे तो बच्चे दाल वगैरह से बहुत दूर भागते हैं, मगर इस तरह से मूंग दाल के सैंडविच बच्चे बहुत अच्छे से खाएंगे। तो देखिए हमने दो सेके थे, उसमें हमें ऑयल लगाने की ज़रूरत पड़ी थी, और ये देखिए चौथा हमने सेका, इसमें हमें ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है बिल्कुल भी। ये आसानी से ऐसे ही छूट गया है, देख सकते हैं, पलट दिया आसानी से। तो अब इसी तरह से हम सेकते जाएंगे और इसे हम साइड में करते जाएंगे। देखिए जो सिक जाए उसको साइड में कर दीजिए तो वो क्रिस्पी होता रहेगा, मगर इसे पलटते रहिए आप बीच बीच में इस तरह से। देखिए तो ये देखिए इस तरह से, तो ये जितने अच्छे से क्रिस्पी होंगे उतना ही अच्छे बच्चे खाएंगे। तो ये देखिए दो कितने अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, तो इनको हम अलग हटा लेंगे। आप देख सकते हैं सब तरफ से हम आपको दिखा रहे हैं। इनको हम अलग हटाते जाएंगे और सर्व करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारे सारे बन करके तैयार हो गए हैं मूंग दाल के यम्मी टेस्टी, आप ब्रेड पकौड़े जैसे होते हैं वही समझ लीजिए। तो कितने अच्छे यम्मी टेस्टी सैंडविच हैं। तो अगर हमारी ये Recipe आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share, full video watch करिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स भेजिए। Thank you.